हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट, आज मैं आप लोगों के लिए factorisation का एक क्वेश्चन लेकर के आया हूं। इस वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूं इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आपको इसके एक एक पार्ट सही से समझ में आए। ठीक है, वीडियो अगर पसंद लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपकी कोई क्वेरी है या factorisation से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया factorise under root two x square plus seven x plus five under root two is equal to zero. ये हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। ये जो स्क्वायर रूट है ये केवल टू पर है, एक्स पे नहीं है। ठीक है, अब देखो जो स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है वो होती है a x square plus b x plus c is equal to zero. A की जो वैल्यू है वो स्क्वायर रूट टू है, यहाँ से बी की जो वैल्यू है वो सेवन है और सी की जो वैल्यू है वो फाइव स्क्वायर रूट टू है। ठीक है, तो यहाँ पर करना क्या होता था, आपको दो काम करना होता था। एक ए इंटू सी फाइंड करना होता था और फिर ए इंटू सी का जो प्रोडक्ट आएगा उसको फैक्टोराइज करके दो फैक्टर फाइंड करने होते थे। फिर ए सी का जो प्रोडक्ट आएगा उसको फैक्टोराइज करके दो फैक्टर फाइंड करने होते थे। मैं मान लेता हूँ कि जो दोनों फैक्टर हैं वो बी वन बी टू है, यानी कि बी वन और दूसरा बी टू। इन दोनों को ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें, इनका सम बी के इक्वल आना चाहिए। बी मतलब ये सेवन, सेवन के इक्वल आना चाहिए। ये दो कंडीशंस हमें वेरीफाई करनी होती थी। लेकिन मैं आपको इससे भी थोड़ा आसान तरीका बताता हूँ। आप क्या कीजिए, इस नंबर को इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए। क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई। तो चलो फिर मल्टीप्लाई करते हैं। Square root two multiply five square root two. आप ध्यान से देखना, मैं इसको थोड़ा क्रम में राइट करता हूँ। Five into square root two into square root two. आप देखो एक आइडेंटिटी होती है आपकी square root n into square root n, इसकी वैल्यू एन होगी। मतलब दो बार अगर सेम नंबर का स्क्वायर रूट है मल्टीप्लाई हो रहा है तो वही सेम नंबर आ जाएगा, स्क्वायर रूट हट जाएगा। तो यहाँ पर square root two into square root two कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। ठीक है, तो वह फाइव टू जा कितना हो जाएगा, टेन, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ एसी कितना आ जाएगा, टेन। इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। ठीक है, तो इतना दिमाग में आ गया कि पहला जो हमारा प्रोडक्ट ऑफ एसी है ए इंटू सी वो टेन आ गया। ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे कितना आ गया, टेन आ गया। देखो अब इसके हमें प्राइम फैक्टर फाइंड करने होते हैं। तो प्राइम फैक्टर एक तो होता है कि अगर छोटा नंबर है तो आप ओरली कर लीजिए मुंह से, लेकिन अगर बड़ा नंबर है तो उसको ऐसे करेंगे, है ना, टू से टू फाइव जो टेन, फाइव वन जो फाइव। तो यहाँ पर आपको दो नंबर दिख रहे हैं, एक टू एक फाइव। तो ध्यान से देखो, ये फाइव इंटू टू करेंगे तो टेन हो जाएगा और फाइव प्लस टू करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन।
यानी कि यहाँ पर अगर हम बी वन को फाइव ले लें और बी टू को टू ले लें और इनको ऐड कर दें तो कितना आ जाएगा? सेवन आ जाएगा। कितना आ जाएगा? सेवन। तो देखो फाइव हो गया हमारा बी वन और टू हो गया बी टू, और इन दोनों का सम देखो बी के इक्वल आ रहा है सेवन, यहाँ पर देखो यहाँ पे सेवन है ना, तो सेवन के इक्वल आ रहा है, मतलब जहाँ पर सेवन है वहाँ पर फाइव प्लस टू रख देंगे, ये फाइव प्लस टू इस सेवन के प्लेस पे रख देंगे, ठीक है। तो चलें आगे करें इसको, इसको आप राइट कर दीजिए, मैं इसे इरेज कर देता हूँ। Solution, we have square root two x square plus seven x plus five square root two is equal to zero. Employ that square root two x square. देखो जहाँ पे सेवन है हमें वहां पर फाइव प्लस टू रखना है, जो सेवन है उसके प्लेस पे क्या रखना है, फाइव प्लस टू। सो यहाँ पर हो जाएगा five plus two into x plus five square root two is equal to zero. इस एक्स को यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएंगे, बाकी चीजें सेम रहेंगी। Square root two x square plus five into x five x plus two into x two x plus five square root two is equal to zero. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। आप ध्यान से देखो, ये वाले ग्रुप में कोई चीज़ कॉमन लेंगे तो यहाँ से सिर्फ x कॉमन हो सकता है। तो जब यहाँ पर x कॉमन लेंगे तो स्क्वायर रूट टू, यहाँ से एक x निकलेगा, एक बचेगा, प्लस x निकल गया तो यहाँ पर फाइव बचेगा। अब यहाँ पर हमारे लिए प्रॉब्लम है, क्या चीज यहाँ पर हमारे लिए प्रॉब्लम है, तो ध्यान से देखो, जो टू होता है ना उसको हम ऐसे राइट कर सकते हैं square root two into square root two. ठीक है, जो टू होता है उसको हम square root two into square root two write कर सकते हैं। तो यहां पर क्या होगा, मान लो आपने राइट किया square root two into square root two और एक एक्स, ठीक है, तो यहां से अगर आप स्क्वायर रूट टू कॉमन लीजिए यहां से और यहां से प्लस स्क्वायर रूट टू, तो यहां से देखो जब आपने स्क्वायर रूट टू कॉमन कर लिया तो यहां पर क्या बचेगा, स्क्वायर रूट टू एक्स बचेगा, और यहां से आपने स्क्वायर रूट टू कॉमन कर लिया तो क्या बचेगा, five is equal to zero. वापस से मैं इसे टू राइट कर देता हूं। तो आप ध्यान रखना ये चीज कि टू के प्लेस पर हम square root two into square root two write कर सकते हैं। इसी प्रकार से मान लो थ्री होता तो हम थ्री के प्लेस पे square root three into square root three write कर लेते, ऐसा हम कर सकते हैं। ठीक है, तो अब आप देखो ये वह ब्रैकेट वाला जो है square root two x plus five square root two x plus five same same है, तो इसे हम कॉमन ले सकते हैं।
Square root two x plus five common हो गया। तो यहाँ से जब इसको हमने निकाल लिया तो ये बचेगा x और यहाँ पर प्लस और स्क्वायर रूट टू, और यहाँ से ये निकल जाएगा तो इधर कुछ नहीं बचेगा, इज इक्वल टू जीरो। अब एक बार ये टर्म x के जीरो होगा, एक बार ये टर्म x के जीरो होगा, सो क्या हो जाएगा देखो, square root two x plus five is equal to zero और ये वाला x plus square root two is equal to zero. तो जब इसको उधर ले जाएंगे तो ये होगा square root two into x is equal to minus five, x is equal to minus five, ये इंटू में है उधर जाके डिवाइड में होगा स्क्वायर रूट टू, और ये देखो x is equal to उधर जाएगा तो माइनस स्क्वायर रूट टू। तो एक वैल्यू हमारी x की आएगी x is equal to minus five by square root two और दूसरी आएगी x is equal to minus two, यानी कि जीरोज क्या आएंगे x is equal to minus five upon square root two, x is equal to minus square root two. तो ये दोनों हमारे x की वैल्यू होंगे। तो यहाँ पे हम एक लाइन राइट कर सकते हैं, thus the root of x is minus square root two R minus five upon square root two. तो ये हमारा answer होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो गाइज अब बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो सब्सक्राइब तो कर ही देना, लाइक भी कर देना और दोस्तों को भी शेयर कर देना। साथ ही साथ बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपकी क्या-क्या क्वेरीज हैं। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।